Hey everyone, welcome back to the channel, this is Anu और इस वीडियो में मैं आपको business law के importantquestions बताने वाली हूँ, ठीक है। और ये वीडियो वो सारे स्टूडेंट्स देख सकते हैं जो या तो IGNOU से अपना कॉलेज कर रहे हैं, DU से कर रहे हैं या फिर ncweb से कर रहे हैं, ठीक है, कहीं से भी कर रहे हो, bcom, bba, ठीक है, या फिर आप ca फाउंडेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपके पास ये सब्जेक्ट है, ठीक है, अगर business law, तो आप ये वीडियो देख सकते हो, आपके लिए बिल्कुल यूजफुल रहेगा, ठीक है। So without wasting any time let's start. तो देखो, सबसे फर्स्ट आपका जो क्वेश्चन पूछते हैं वो पूछते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है और एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के क्या एसेंशियल्स होते हैं, ठीक है। ये आपका बिल्कुल स्टार्टिंग में मिल जाएगा जब आप इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 पढ़ोगे, ठीक है, तो उसमें ये, ये चीज़ बिल्कुल स्टार्टिंग में पढ़ाई जाती है कि कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के क्या एसेंशियल्स होते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मोस्टली एग्जाम्स में पूछा जाता है। सेकेंड क्वेश्चन इसी से रिलेटेड पूछता है कि all contracts are agreements but all agreements are not contract, मतलब सारे कॉन्ट्रैक्ट agreements होते हैं लेकिन सारे agreements को हम कॉन्ट्रैक्ट नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। ये आपको स्टेटमेंट दी जाती है और बोला जाता है इस पर कमेंट करने के लिए, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन आपसे जो पूछते हैं वो पूछते हैं कि क्वासी कॉन्ट्रैक्ट क्या होते हैं। क्वासी कॉन्ट्रैक्ट में देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और मैं आपको जस्ट जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वही क्वेश्चंस इसमें बता रही हूँ। इसके अलावा भी एग्जामिनर कई बार बाहर से अपनी तरफ से क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है, जो कि इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते, बट थोड़ा बहुत माइनर चेंज तो आप लोगों को पता ही एग्जाम में देखने को मिलता ही है, क्योंकि हम हंड्रेड परसेंट आपको श्योर नहीं बता सकते हैं, ठीक है। तो लेकिन क्वासी कॉन्ट्रैक्ट आपका देखो मोस्टली इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है और क्वासी कॉन्ट्रैक्ट का जब क्वेश्चन आता है ना तो आपको इसके साथ इसके टाइप्स भी पूछता है कि कौन कौन से टाइप के आपके क्वासी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका पूछता है वो पूछता है कि इंडेमनिटी और guarantee जो आप कॉन्ट्रैक्ट पढ़ते हो, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ guarantee आप अच्छे से दोनों की डेफिनेशन याद कर लेना। आई थिंक सेक्शन 124 और सेक्शन 126 के अंदर है दोनों की डेफिनेशन, ठीक है। और इसके अलावा देखो इन दोनों के फीचर्स अच्छे से याद कर लेना, क्योंकि देखो इन दोनों में से किसी एक के ऊपर या तो आपको पूछेगा कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी क्या होता है और उसके फीचर्स बताओ, या फिर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ guarantee क्या होता है और उसके फीचर्स बताओ। नहीं तो अगर कंबाइन करके वो पूछते हैं तो वो दोनों में डिफरेंस पूछ लेते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी और guarantee में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। तो आपको फीचर्स पता रहेंगे तो आप डिफरेंस ईजिली लर्न कर लोगे, ठीक है, मतलब खुद से बना के लिख सकते हो। तो यहाँ पर आप दोनों को अच्छे से एक एक बार दोनों की डेफिनेशन और फीचर्स को अच्छे से याद कर लेना। इसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन पूछा जाता है बेलमेंट से। देखो बेलमेंट एंड प्लेज आपकी यूनिट, यूनिट आती है, उसमें से पूछते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट क्या होता है। और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट आपसे पूछेंगे तो वो सिंगल सिर्फ ये नहीं पूछते कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट क्या होता है, इसके साथ साथ वो ये भी पूछते हैं कि rights and duties of bailor and bailee क्या होता है। अब यहाँ पे देखो चार चीज़ें आ जाती हैं, rights and duties of bailor, rights and duties of bailee, ठीक है, मतलब बेलर के क्या राइट्स होते हैं, क्या ड्यूटीज़ होती हैं, उसके अलावा बेली के क्या राइट्स होते हैं और क्या ड्यूटीज़ होती हैं। तो ये चारों चीज़ें एक ही बार में नहीं पूछेगा, या तो वो आपसे सीधा सीधा ये पूछ लेगा कि राइट्स एंड ड्यूटीज़ बता दो बेलर के या फिर बेली के, ठीक है, एक के किसी के पूछेगा या फिर किसी एक ही पर्सन के राइट्स और ड्यूटीज़ दोनों पूछ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप बेली के अगर राइट्स याद कर लोगे तो बेलर के ऑलमोस्ट आपको याद हो जाएंगे, जस्ट अपोजिट्स होते हैं, ठीक है। एक पर्सन के राइट्स ना यहाँ पे दूसरे पर्सन की ड्यूटीज़ होती हैं, तो आप किसी एक का याद कर लेना और दूसरे का खुद से बना के लिख देना, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है Contract of Agency से। Contract of Agency में देखो पूछेंगे कि Contract of Agency क्या होता है। उसके अलावा देखो यहाँ से पूछते हैं कि Agency by Ratification क्या होता है या फिर क्रिएशन ऑफ Agency कैसे होता है, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें यहाँ से पूछी जाती हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका Right of an Unpaid Seller. Unpaid seller का क्वेश्चन मोस्टली पूछा जाता है एग्जाम्स में, ये आपका सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट 1930 की यूनिट से आता है, ठीक है। जहाँ पे आपकी सेल के बारे में बताया गया सारा, तो वहीं पे देखो अनपेड सेलर कौन होता है पहले तो आपको वो देखना है, और उसके बाद अनपेड सेलर के क्या राइट्स होते हैं, ठीक है। इसके काफ़ी सारे राइट्स होते हैं, तो वो आपको सारे अच्छे से डिफाइन करके आना है। और एक चीज़ और देखो, ये Business Law का आपका एग्ज़ाम है, तो इसमें आप जितने ज़्यादा केस स्टडीज़ लिखोगे ना, जितने ज़्यादा आप केस लिखोगे उतने अच्छे इसमें मार्क्स मिलते हैं। और उसके अलावा देखो अगर आप किसी चीज़ की डेफिनेशन लिख रहे हो तो उसके साथ उसके सेक्शन मेंशन कर देना कि कौन से सेक्शन में डेफिनेशन दिया गया है, ठीक है, उससे ज़्यादा अच्छे मार्क्स मिलते हैं। अदरवाइज़ अगर देखो आपको सेक्शन याद नहीं रहते हैं ना, तो आप सेक्शन गलत मत लिख के आना, छोड़ देना, ऐसे लिख देना, सिंपल मीनिंग लिख देना। अगर सेक्शन गलत लिखोगे तो उसके मार्क्स कटते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है Remedies for breach of contract. Breach of contract, जब कोई पर्सन, कोई पार्टी कॉन्ट्रैक्ट को ब्रीच कर देती है, मतलब तोड़ देती है, तो उसमें फिर जो एग्रीव्ड पार्टी होती है उसको क्या रेमेडीज़ अवेलेबल होती है, ठीक है, ये पूछ जा, ये पूछा जाता है इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है Difference between condition and warranty. Condition and warranty दोनों आप पढ़ोगे अपनी यूनिट में, ठीक है, उसमें इनके फीचर्स दिए गए हैं, इनके बारे में बताया गया, तो दोनों को अच्छे से याद कर लेना। तो अगर आपसे सिंगल पूछता है कि Condition के बारे में बताओ तो वो भी बता सकते हो, अगर दोनों में डिफरेंस पूछता है तो डिफरेंस बता सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है Can a minor be admitted to a partnershipfirm. क्या एक माइनर को partnershipfirm में हम लोग एडमिट कर सकते हैं, ठीक है। और जब ये क्वेश्चन पूछेगा ना कि एक माइनर को एडमिट कर सकते हैं कि नहीं, तो वो इसी के साथ में ये भी पूछ लेते हैं कि अगर एक माइनर को हम partnershipfirm में एडमिट कर सकते हैं तो उसके क्या राइट्स होंगे, ठीक है, एक माइनर के उस टाइम पे फिर क्या राइट्स होंगे और क्या लाइबिलिटीज़ होंगी, ये चीज़ भी साथ में पूछते हैं वो लोग, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन बनता है Negotiable Instrument जो आपका एक्ट है, ठीक है, उसमें से आपके कौन-कौन से टाइप के Negotiable Instruments होते हैं, ठीक है। आपका बिल ऑफ एक्सचेंज हो गया, चेक हो गया, ठीक है, ये सारे पूछते हैं, इनके टाइप्स पूछ लेते हैं, या फिर कोई एक दे देगा, बोलेगा इस पर कमेंट करो या एक्सप्लेन करो, ठीक है। तो उस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है Negotiable Instrument एक्ट का। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन पूछते हैं Doctrine of Caveat Emptor. ये देखो एक डॉक्ट्राइन है कैविट एम्प्टर, इसमें बायर के बारे में बताया गया कि बायर अगर कोई चीज़ परचेज़ कर रहा है तो वो उसकी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो अच्छे से चेक करके उन चीज़ों को परचेज़ करे। यहाँ पे सेलर की जिम्मेदारी नहीं होती है कि वो बताएगा हाँ मेरे गुड्स में डिफेक्ट है, ठीक है। तो ये इसका एक डॉक्ट्राइन है और इसके कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। तो अगर ये डॉक्ट्राइन पूछता है तो देखो ये डॉक्ट्राइन आप लिखोगे, इसके एक्सेप्शंस भी लिखोगे और इसके साथ में आप इसका एक केस भी लिख के आओगे, तब आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट आपका देखो जो क्वेश्चन पूछते हैं, Explain Coercion Undue influence. देखो जो आपका फ्री कंसेंट वाला जो यूनिट है, ठीक है, मतलब किसी भी कॉन्ट्रैक्ट के वैलिड होने के लिए फ्री कंसेंट होनी चाहिए उसमें, ठीक है। तो वहाँ पे कुछ चीज़ें दी गई हैं, कुछ टर्म्स दी गई हैं, जैसे कि मिस्टेक है, मिसरिप्रेजेंटेशन है, Undue influence है, Coercion है, ठीक है, फ्रॉड है। तो ये पांच चीज़ें दी गई है वहाँ पे, उसमें से मोस्टली Coercion और Undue influence पूछते हैं। बाकी जो तीन चीज़ें वो भी आप एक बार पढ़ सकते हो ताकि अगर वो पूछा जाए तो आप एक्सप्लेन कर पाओ अच्छे से, ठीक है। तो ये उसमें से पूछा जाता है। इसके अलावा जो आपका क्वेश्चन बनता है वो बनता है Limited Liability Partnership का। देखो नॉर्मली इसमें से इसके फीचर्स लिखने को बोलते हैं, या फिर Limited Liability Partnership और partnershipfirm, जो नॉर्मल partnershipfirm होती है, उन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, कई बार वो पूछते हैं। और कई बार देखो Limited Liability Partnership और लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी, इन दोनों में डिफरेंस पूछा जाता है, ठीक है। तो एक बार आप इसको अच्छे से रिवाइज़ कर लेना तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी उससे। इसके अलावा देखो जो कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, वो पूछते हैं कि ऑफ़र क्या होता है, एक्सेप्टेंस क्या होता है, ऑफ़र एक वैलिड ऑफ़र के होने के लिए क्या रूल्स होते हैं, या फिर एक वैलिड एक्सेप्टेंस के रिगार्डिंग क्या रूल्स होते हैं, ठीक है। इस तरह की चीज़ें पूछ लेते हैं कई बार, या फिर आपसे पूछ लेते हैं कई बार कि क्या बिना कंसिडरेशन के कोई कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, ठीक है। वो आपको एक स्टेटमेंट दे देंगे और उस पर कमेंट करने के लिए बोलते हैं, ठीक है। और इसके अलावा देखो कभी-कभी आपका जो टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, express contract, implied contract, constructive contract, ठीक है, इस टाइप के एक आ, मतलब कॉन्ट्रैक्ट बोल देंगे और बोलेंगे उसको एक्सप्लेन करने के लिए कि इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है ये बताओ, ठीक है। तो इस तरीके से कभी कभार ये चीज़ें पूछ लेते हैं, या फिर कुछ और जो एक दो छोटे मोटे टर्म्स रह जाते हैं, ठीक है, वो चीज़ें पूछ लेते हैं। लेकिन जो मोस्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं मैंने वो आपको सारे बता दिए हैं, ठीक है। इसके अलावा भी देखो थोड़े बहुत क्वेश्चंस तो वो लोग बीच में से ही पूछेंगे, क्योंकि पूरी बुक अगर आपको सिलेबस में दी गई है तो जाहिर सी बात है कि वो कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ तो उठाएंगे ही। लेकिन अगर आप ये सारे क्वेश्चंस अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हो, अच्छे से बिल्कुल डेफिनेशन, मीनिंग, एग्जांपल्स और केसेस के साथ में, तो आप देखो पास तो बिल्कुल ही ईजिली हो जाओगे और इसके अलावा बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा देखो आप लोग अगर चाहते हो मैं किसी और टॉपिक पे वीडियो बनाऊं तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, नहीं तो Instagram पे डीएम कर सकते हो। Instagram का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना, उनकी भी हेल्प हो जाएगी, ठीक है। और आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब करके जाना।